तो विल्कमें दोस्तों नमस्कार आप सभी का आज किस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जारखंड हाइकोट पे 674 पदोपे वेकेंसेस आई हैं ठीक है और इससे पाले भी 55 सीटे पे आ चुकी है वेकेंसेस असिस्टेंट के और अभी जो है 674 पदोपे आपके डिफ इधर 24 के वेकेंसी है ठीक है और आज ही बस सामको ही अप्लोड हुआ है और मैं आपको अभी बता रहा हूं ऑनलाइन अप्लिकेशन आर इनवाइटेड प्रॉम इलिजिबल केंडेड टीक है मैं डिरेकली पोस्ट का नाम बता देता हूं आपको और इधर सीट दिखा देता हूं ठीक है पहला है आपका पोस्ट इंग्लीश एस्ट्नोग्राफर और सीविल कोट अप जारकन तो जारकन में जितने भी जिलों में सेविल कोट ए उन सभी के लिए एस्ट्नोग्राफर की पोस्ट है 397 ठीक है और इधर आपके तीन गो जेनरल से यूमेन के लिए के लिए सुरक्षेत हैं ठीक है तेरा को पीड़ाबुलडी के लिए सुरक्षेत हैं अगे दिख लेते हैं नेक्स्ट हम लोग इधर इंग्लीज एस्टनोग्राफर पूर जुडी सियल अकेडमी जारकंड और इसमें जो है टोटल आपके दो सेट है ठीक है चलिए यह तो हो ग गया है हों भड़ने का siTraut picture अक मार्च है एक मार्च दोहजाबश्य और वंप पढ़ने का लाश्ट डिठ आपका 31 मार्च दो हजार चौबीस एक मार्च से लेकर 31 मार्च के बीच में आप इस का फॉर्म भर सकते हैं देखिए क्वालिफिक्रजन क्या रखा गया इस फॉर्म को भढ़ने के लिए तो इंगलिस एस्टेनोग्राफ की जो पोस्ट है इसको फॉर्म को फिलब करने के लिए बोला गिया है कि आप कम से कम ग्रिजवेट हो ठीक है ग्रिजवेट इन एनी सब्जेक्ट फ्रम और इकॉनाइजड इन्युवर्सिटी विद एस्टनोगराफर इस्पीड होना चाहिए आपको एस्टनोगराफी की सौट हेंड जिसको बोलते हैं एटी वर्ड पर मिनेट ठीक है एंड इंग्लीज टाइपिंग आपकी जो होनी चाहिए वह फोटी वर्ड पर मिनेट होनी चाहिए ठीक है इन इंग्लीज एंड बोला गया कि कंप्यूटर विद कि परमिसिवल मिश्टेक अप्टू फाइपर संट मतलब कि आपकर 95% परसेंट और यहां पर बोला गया है दो सेभंत पी आर्सी के एकोड़ेंग आपका सेलरी 25500 से लेकर के 81100 के बीच में रहेगा ठीक है देखिए पहले यह जो है आपका सौट हेंड 60 वर्ड रहता था और टाइपिंग इस भी 35 वर्ड लेकिन कंपेटिशन जैसे जैसे बढ़ रहा है तो इन्होंने अपनी क्वाइलिटी और भी डिमांड करने लगी ठीक है यह हो गया देख लिए दोनों के लिए क्वाइलिपिक्सन यही है जो डिसल अलकेडमी और अश्टनोग्राफर के लिए मैंने बता भी दिया कि आपको चाहिए फॉर्म फिलप और अब चलिए नेक्स्ट वेकेंसी के उपर चलते हैं उसके बाद सब कुछ बात करेंगे एक जाम वोगेरा के बारे में ठीक है और यहां पे आपका मैक्सिमम आदमी तो आप फॉर्म नहीं फिलप कीजिएगा आगे देख लेते नेक्स्ट पोस्ट जो रह हुआ टाइप पिस्टीज़ कि आप अपिस्ट पींपे और यह आपका सेविल 綠ीज में फॉटल सत्रागा पॉस्ट है इंदर नेक्स्ट हमारा यहां पे दूसरा पॉट जो है कोड़ रीड में कमो दिपोजिशन रइटर टेक और यह आपका नगर उटारी जो की घड़व में है फिर आपका चांडिल जो सारी के लखार सावा में है एन रामगड में फैमली कोट इन सभी में हैं यहां पर टोटल आपके 14 सीटे हैं 14 ठीक है और अंतिम में आता है आपका डिपोजिसन टाइप इस्ट सिविल कोट का और इसमें आपके टोटल 218 सीटे हैं कितने 218 ठीक यहां पर बोला गया है क्या क्वाइलिपिकेशन तो फॉर्म बढ़ने का डेट सेम है एक मार्च चाप इसका फॉर्म एप्लाइ कर सकते हैं लास्ट रहेगा आपका 31 मार्च 2024 ठीक है देखें टाइपिस्ट कोपिस्ट सिविल कोट इसमें बोला गया है कि आपको पैर मैट्र गया है डेंजर ठीक है कितना टाइपिंग तो 40 वर्ट पर मिनट आपका इंगलिस में और 30 वर्ट पर मिनट आपका हिंदी में ठीक है मतलब इस पीड चाहिए वाई ठीक है मतलब ऐसा स्पीड कि गाना चलता है और आप उसको टाइप करते जाएं ठीक है उदर गाना बाज 30 वर्ट पर मिनट ठीक है डिपोजिशन टाइपिस्ट में भी वही है सेम ठीक है तो यह है क्वाइलिफिकेशन जो कि यहां पर इन्होंने क्या बहुत है और यहां पर थोड़ा सा क्या बहुत ही ज्यादा पर रखा गया है आप चलिए हम लोग एक थोड़ा सा देख लेते ह क्या आएगा एक्जाम में फॉर्म भड़ने के पीस भी इन्होंने डेंजर रखा है 500 रुपिया ठीक है और यहीं पर एश्टी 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 के इंड़ेट को यहां पर 125 रुपिया देना पड़ेगा फॉम पीस ठीक है बागी सब को 500 रुपिया फॉम पीस लगेगा आगे दिख लेता है नेग्स तो क्या है नेक्स्ट हमारा एक्जाम गच एक्जाम के बारे में भताया है कि आपका इंग्लिष टैपिंग स्किल्टेष्ट होगा सबसे यहां पर आपका जो है टेष्ट आपaremos कर रहेगा ठीक है यहां पर बूर लिए है कि परस्रंशल्डी ड इंटर्व्यू वह दास माक्स कर रहेगा मतलब कुल मिला कि 100 माक्स और यहां पर बोला गया है कि इंग्लिश टाइपिंग इसकिल टेस्ट जो होगा इसमें आपका टाइपिस्ट में एक मिनट उकिएगा अब देखिए यहां पर इनोंने बोला है कि 40 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपको पांच मिनट में 200 टाइप करना है ठीक है पहला टार्गेट यह है और दूसरा है फिर आपका हिंदी में हिंदी में बोला गया है कि आपको 10 मिनट पर मिनट स्वरी 30 है तो देखिए जब आप यह दो सामनाई कर लेंगे ठीक है दो सिच्वेशन देन आपको इंटर्व्यू के लिए बुलाया जाएगा ठीक है यह दोनों क्वालिफाई करने के बाद और जितने वेकेंसी है उसका तीन गुना यहां पर क्या बोला गया है कि आउट आउट अपने टाइब त्याइब टाइब टाइब टेस्ट एंडट ओओड ऐए जिह देक है ने,टक आफ्य अध्य आपको जो भी आत्रटी द्वारा दिया जाएगा उसको टाइप करना होगा यह दो होगया टाइपिस्ट के लिए और यार एक्जाम हो गएरा का बात यहां पर कहीं पर भी नहीं किया गया है कि हम आपको एक्जाम लेंगे यह वगएरा वगएरा ठीक है तो यहां पर बस टाइपिंग टेस्ट होगा आपका समझ गए ना तो अगर आपने दम है तो ही उतर यह मैदान में नहीं तो भाई पैसा बरबादी करने के लिए मत उतरिएगा ठीक है पहले बताता हूं आगे देख लेते हैं थोड़ा सा तो आद्म करांफर का क्या बोला गया है तो आदमी का हो गए नहीं पाहली सी बात ठीक और अभी क्या है कि जितने आदमी फॉर्म एप्लाइ करने वाले हैं ना अधने वेकंसिस नहीं आती है और इतना आध में परचार करेंगा रेभाव यह है वह है वीडियो बनाएगा हजा तो यहां पे तो दीकिए आपको भी यहां पे कुछ खास नहीं बोला गया बस एक नौट दिया गया है तो जो प्रोवाइड किया जाएगा एक्जामिनर के दोबारा अथोरटी उसमें आपको टाइप करना होगा ठीक है एंड जो है तो यहां पर कोई एक्जाम नहीं होगा ब जमाना भी ऐसा आ गया है कि इसके लिए तो काम करो भाई नहीं तो पढ़ा लिखा बहुत है आजकल दुनिया में ठीक है चलिए जो भी है मैं इसलिए बोलता हूं जहां पे मौका मिलता है काम पकड़ लेजिए ठीक है बाकि आपकी मर्ची मैं इसका पूरा का पूरा पीड कि देखे दोस्तों मैं कठोर सब्द परियोग करता हूं लेकिन क्या बता हूं इतना ज्यादा पॉपूलेशन हो गया है और बेरोजगारी कहां पर पहुंच गया है इसलिए मैं बोल रहा हूं कि जो आप इलिजिबल है तभी फॉर्म को अप्लाई कीजिए नहीं तो जूड देंक्यू बाई जय हिन जय भारत जय जार्फन जोहार